Hello everyone, I am priyankagaurr. Welcome back to my channel LearningWithPace. हम लोग अभी क्लास फोर्थ की EVS का चैप्टर नंबर 17 कर रहे हैं एंड चैप्टर का नाम है नंदिता इन मुंबई। देखो इस चैप्टर में ना आपको कुछ खास नहीं देखने को मिलेगा जो एग्जाम में आएगा एंड जो भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट है वो आप सभी को पता है। तो दो चीज़ें यहाँ पर आपको याद रखनी है कि जो मदर के ब्रदर होते हैं उनको हम मामा जी कहते हैं। दैट मीन्स कि जो आपकी मम्मी के भाई हैं आप उनको क्या बुलाते हैं, आप उनको बुलाते हैं मामा जी। एंड आपकी मम्मी के भाई की जो वाइफ है, दैट मीन्स जो आपकी मम्मी की भाभी जी हैं, उनको आप मामी जी करके बुलाते हैं। सिर्फ यही इंपॉर्टेंट था यहाँ पर। चलिए अब नेक्स्ट चैप्टर देख लेते हैं। तो नेक्स्ट चैप्टर है chapter number 18 and the chapter name is too much water too little water. तो यहाँ पर भी जो जो इंपॉर्टेंट है ना हम सिर्फ उसी को करेंगे। देखो जब पानी गंदा हो जाता है, जो पीने का पानी है अगर वो गंदा हो जाए तो उससे ना हम लोगों को वॉमिटिंग भी लग जाती है, डायरिया भी हो जाता है। तो क्वेश्चन तो पहले ये आ जाएगा पीने का पानी गंदा कैसे होता है। जब उसमें गंदा पानी मिल जाए, जैसे कि गटर का वाटर अगर मिक्स हो गया ड्रिंकिंग वाटर में, दैट मीन्स पीने वाले पानी में अगर सीवर का गटर का पानी मिल जाएगा तो पीने का पानी तो गंदा हो जाएगा। एंड अगर हम उस पानी को फिर पिएंगे तो हम बीमार पड़ जाएंगे, तो हमें गंदे पानी से डायरिया भी होगा एंड वॉमिटिंग भी लग जाएगी। तो हमेशा हमें साफ पानी पीना चाहिए, लेकिन साफ पानी की इंश्योरिटी कब हो सकती है, जब आप पानी को उबाल कर पिएंगे। अब आगे बताया है कि अगर आपको कभी डायरिया हो या वोमिट हो तो आपको उस टाइम पर क्या करना चाहिए। देखो जब डायरिया एंड वॉमिटिंग होता है ना, हमारी बॉडी से काफ़ी सारा पानी लूज हो जाता है, हमारी बॉडी से काफ़ी सारा पानी निकल जाता है। और अगर हमने अपनी बॉडी के अंदर पानी के लेवल को मेंटेन नहीं किया, ध्यान नहीं रखा, तो ये हमारे लिए डेंजरस भी हो सकता है, क्योंकि इससे जान भी जा सकती है। तो जब डायरिया हो, वॉमिटिंग हो, तो हमें क्या करना चाहिए, हमें प्रॉपर पानी पीते रहना चाहिए ताकि बॉडी में पानी का बैलेंस बना रहे। और हम इस टाइम पर जब डायरिया हो, वॉमिटिंग हो, तब इस टाइम पर हम पानी के अंदर सॉल्ट एंड शुगर भी मिला सकते हैं। तो ये क्वेश्चन बन जाता है, एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जब डायरिया वॉमिटिंग हो तो उस टाइम पर आपको क्या करना है, पानी प्रॉपर पीना है एंड उस पानी में आप सॉल्ट एंड शुगर भी मिला सकते हो ताकि पानी का जो लेवल है आपकी बॉडी में वो कम ना हो। इसके अलावा जो भी पर्सन डायरिया एंड वॉमिट से सफर करता है उसको पानी ना हमेशा सिप सिप करके स्लोली पीना चाहिए। सिप्ड स्लोली का मतलब होता है घूंट घूंट करके आराम से पीना चाहिए, एक एक घूंट लो, आराम आराम से पियो, ठीक है। इसके अलावा लाइट फूड खाना चाहिए, जैसे कि खिचड़ी हो गया, दलिया हो गया। अगर छोटे बच्चों को भी डायरिया हो जाए तो उस टाइम पर वो मदर का मिल्क पी सकते हैं, माँ का दूध पी सकते हैं। क्यों? क्योंकि माँ का दूध उनके लिए बहुत हेल्दी होता है। इसके अलावा डायरिया के टाइम पर आप होममेड रेमेडीज भी कर सकते हैं और अगर डायरिया स्टॉप नहीं होता, आपकी बॉडी से बार बार पानी निकल ही रहा है, तो आप डॉक्टर से भी एडवाइस ले सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर एक बॉक्स है जो इम्पोर्टेंट है, ये वाला पार्ट। ठीक है, ये पूरा का पूरा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैं आपको छोटी सी इसमें स्टोरी बता दूंगी और आपको सिर्फ जितना मैं बताऊं उतना ही याद कर लेना। पहला तो आपको ये याद रखना है कि ये एक एरिया है होलगुंडी, बेसिकली एक गांव है। कहां पर है? कर्नाटका में है। होलगुंडी एरिया में ना पहले के टाइम पर काफी पानी आता था, लेकिन कुछ तीन सालों से यहां पर पानी प्रॉपर नहीं आ रहा। तो होलगुंडी एरिया में रहने वाले लोगों को अब ना कम पानी में गुजारा करने की आदत हो चुकी है, यहाँ पर प्रॉपर पानी ही नहीं आता। अब क्या है कि एक तो रेनफॉल भी प्रॉपर नहीं हो रही क्योंकि यहाँ पर हरियाली खत्म हो गई है। इसके अलावा रेनफॉल ना होने की वजह से, प्रॉपर रेनफॉल ना होने की वजह से यहाँ पर सब सूखा पड़ गया, पीने के लिए पानी नहीं है, क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए पानी नहीं है, एनिमल्स के लिए पानी नहीं है। तो अब लोग ना गांव के टाइम पर, सॉरी समर के टाइम पर गांव के लोग क्या कर रहे हैं, वो अपना गांव छोड़कर शहरों में जा रहे हैं ताकि वहां पर वो काम भी ढूंढे एंड उनको शहरों में पानी की कमी भी ना हो। इसी वजह से उनके बच्चों को भी स्कूल छोड़ना पड़ता है, अपने एल्डर्स के साथ शिफ्ट होना पड़ता है। अब यहाँ पर एक चीज जो आपको ध्यान रखनी है इस ऊपर वाले पैराग्राफ से, सिर्फ ये ध्यान रखना है यहाँ पर तो इस पैराग्राफ से कि भाई होलगुंडी एरिया कहाँ है, कर्नाटका में। अब दूसरी चीज आपको क्या ध्यान रखनी है, होलगुंडी गांव में ना विलेज पंचायत है। अब यहां पर ना स्पेशल तरीके की विलेज पंचायत है। इस पंचायत में एल्डर्स भी हैं, इस पंचायत में छोटे बच्चे भी हैं। तो आपको छोटे बच्चों की पंचायत का नाम ध्यान रखना है। The children's panchayat was called Bhima Sangh. ठीक है, भीमा संघ। संघ को इंग्लिश में एसोसिएशन या फिर ऑर्गेनाइजेशन भी कहा जाता है। तो आपको ध्यान ये रखना है कि होलगुंडी गांव में जो पंचायत है, एक पंचायत तो बड़ों की है, एक पंचायत छोटों की है। तो जो छोटों की पंचायत है ना, छोटे छोटे बच्चों की जो पंचायत है, उसको क्या कहा जाता है, भीमा संघ कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दूसरा क्वेश्चन ये बन गया है यहां से। अब देखो यहां पर आपको पूरा नहीं पढ़ना, मैं आपको स्टोरी बता दे, बता देती हूं। देखो क्या था ना कि जैसा मैंने बताया <clears throat> जैसा मैंने बताया इस गांव में पानी की कमी हो गई थी, स्केयरसिटी हो गई थी। तो इस वजह से जो गांव के लोग थे बड़े परेशान थे, वो अपना गांव छोड़कर शहरों में जा रहे थे। तो पंचायत ने इसका सॉल्यूशन ढूंढने की कोशिश की, लेकिन चिल्ड्रन पंचायत ने इस सॉल्यूशन को ढूंढ डाला।
अब देखो क्या हुआ कि चिल्ड्रन पंचायत ने लोगों से पूछा कि पानी की शॉर्टेज क्यों है, ये सब इन्होंने पूछताछ की एंड बाद में इन्होंने प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया। तो आपको यहाँ पर क्या ध्यान रखना है, एक तो ये ध्यान रखना है कि होलगुंडी एरिया कर्नाटका में, दूसरा ये ध्यान रखना है कि चिल्ड्रन की पंचायत को होलगुंडी गांव में क्या कहा जाता है, भीमा संघ। तीसरा ये ध्यान रखना है कि भीमा संघ में जितने भी बच्चे थे जो पंचायत में आते थे, उन्होंने यहाँ पर इस गांव में पानी की प्रॉब्लम को बिल्कुल खत्म कर दिया था, मतलब पानी की प्रॉब्लम को बिल्कुल सॉल्व कर दिया था। अब यहाँ पर प्रॉपर पानी आने लगा था, पानी की शॉर्टेज खत्म हो चुकी थी। ठीक है, तो अगर आप चाहते हो तो पूरा पढ़ लेना, अदरवाइज यहाँ से आगे कोई क्वेश्चन नहीं बनता। अब आप बच्चों को मैप पर कर्नाटका लोकेट करके दिखा सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट चैप्टर करते हैं। The chapter number is 19 and the chapter name is Abdul in the garden. ठीक है, तो जो भी इंपॉर्टेंट है सिर्फ उसी को पढ़ेंगे हम। ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है। देखो बच्चे ना अभी छोटे हैं, उनको ये समझ नहीं आएगा कि जो प्लांट्स होते हैं वो रूट्स से ही पानी को अब्जॉर्ब करते हैं। ठीक है, लेकिन फिर भी आप बच्चों को ऐसी अपॉर्चुनिटी दे सकते हो कि बच्चे इस रिलेशनशिप को समझे कि पानी कैसे अब्जॉर्ब किया जाता है प्लांट्स के थ्रू। अब बच्चे अलग-अलग हैं, सोचने के तरीके अलग हैं, यूनिक हैं सब बच्चे एक दूसरे से, तो इसीलिए उनकी जो थिंकिंग लेवल है वो भी अलग है। एंड जब बच्चे आपको कुछ ऐसे आइडियाज़ दें, अलग-अलग आइडियाज़ दें, उन आइडियाज़ को, उन विचारों को आपने सुनना है। ठीक है, देखो बनियन ट्री मतलब बरगद का जो पेड़ होता है, तो बरगद के पेड़ पर आपने देखा होगा बहुत सारे बच्चे झूला झूलते हैं। ठीक है, तो बच्चे जिस पर झूला झूलते हैं ना, जो हैंगिंग ब्रांचेस लगती हैं देखने में, एक्चुअल में ना वो बरगद के पेड़ की ब्रांचेस नहीं बल्कि रूट्स होती हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पिक्चर में दिखाया भी हुआ है। देखो ये बच्चे झूला झूल रहे हैं, तो ये ऐसे हैंगिंग ब्रांचेस पर जो ये झूला झूल रहे हैं, ये इस पेड़ की शाखाएं नहीं है बल्कि क्या है, रूट्स हैं, जड़ें हैं। ठीक है, एंड ये जो ब्रांचेस हैं, जो जड़ों की ये ब्रांचेस निकली हुई हैं, ये ग्राउंड तक, जमीन तक पहुंच जाती हैं एंड बरगद के पेड़ के लिए ये एक पिलर का काम करती हैं। ओके, तो अगर क्वेश्चन ये आ जाए, ये जो रूट्स निकलती हैं इनका काम क्या है, बेसिकली ये इस पेड़ को क्या देते हैं, सपोर्ट देते हैं, एक पिलर का काम करते हैं। The banyan tree also has roots under the ground just as the other trees have. अब बनियन ट्री के अगर आप रूट्स बाहर की तरफ ऐसे देख रहे हो तो अंदर भी, जमीन के अंदर भी इसकी रूट्स होती हैं, ये चीज ध्यान रखना। तो यहाँ पर आपको क्या-क्या ध्यान रखना है, ये ध्यान रखना है कि बरगद के पेड़ में जो ये शाखाएं लटकी हुई होती हैं, बेसिकली ये रूट्स हैं। ये रूट्स ना पिलर की तरह काम करती हैं, खंबे की तरह काम करती हैं एंड पेड़ को सपोर्ट प्रोवाइड करती हैं। इसके अलावा बरगद के पेड़ की जो रूट्स हैं वो जमीन के अंदर भी होती हैं। आप लोगों को पता है कि पेड़ों को काटना कानून के अगेंस्ट है। There was a tree growing close to the lamp post and the tree was full of leaves that the light of the bulb was blocked. तो यहाँ पर बताया कि स्ट्रीट में जो लाइट्स लगी हुई होती है ना, तो वो लाइट की रोशनी सड़क पे पूरी नहीं पड़ रही थी। रीजन बीइंग कि वहां पर ना एक बहुत घना सा पेड़ था, तो ना लोग चाहते थे कि क्यों ना इस पेड़ की ट्रिमिंग कर दी जाए, कटाई छटाई कर दी जाए। लेकिन ट्रिमिंग करने के लिए भी, पेड़ की ट्रिमिंग करने के लिए भी आपको गवर्नमेंट ऑफिस से जाकर रिटर्न में परमिशन लेनी पड़ती है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है ध्यान रखना कि अगर पेड़ की ट्रिमिंग करनी पड़े तो वहां उसके लिए भी आपको गवर्नमेंट से लिखित में प्रमाण लेना पड़ेगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑलरेडी आया हुआ है प्रीवियस एग्जाम्स में। ऑस्ट्रेलिया में एक पेड़ है जिसको क्या कहते हैं? Desert oak. अब देखो ये जो पेड़ है ना, इतना ऊंचा है जितना आपकी क्लासरूम की दीवार है, मतलब बहुत ऊंचा पेड़ है ये। इसमें बहुत ही कम पत्तियां हैं। अब क्वेश्चन ये है कि ये पेड़ की रूट्स कितनी होंगी, मतलब जमीन के अंदर कितनी रूट्स होंगी, कितनी लंबी होंगी। तो यहां पर बताया है कि अगर आप 30 पेड़ line to line end to end लगाओ, 30 पेड़ एक लाइन में लगाओ, तो इतनी लंबी डेजर्ट ओक के पेड़ की रूट्स हैं, ठीक है। तो डेजर्ट ओक जो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, तो इसकी जो जड़ें हैं ना, वो जड़ें इतनी लंबी हैं जितने 30 पेड़ आप एक लाइन में लगा दो, मतलब बहुत बड़ी जड़ें हो गई है ना। These roots go deep into the ground till they reach water. तो डेजर्ट ओक की जो रूट्स हैं वो जमीन के अंदर इतनी गहरी हैं जहां तक पानी है। This water is stored in the tree trunk. तो जो ये जड़ें हैं ये पानी को अब्जॉर्ब कर लेती हैं जमीन के अंदर से। तो ये जो पेड़ है ना डेजर्ट ओक, इस पेड़ की ट्रंक में हमेशा पानी स्टोर रहता है। एंड यहां पर जो लोकल पीपल हैं उनको इस बात का पता था, तो जब भी उनके यहाँ या तो पानी की कमी हो जाती थी या पानी नहीं होता था, तो वो क्या करते थे, इस पेड़ का इस्तेमाल करते थे, इस पेड़ से पानी निकालते थे। कैसे? ये जो पेड़ की ट्रंक है ना, इस पेड़ की ट्रंक में वो लोग थिन पाइप डाल देते थे, पतली सी एक पाइप डालते थे एंड उस पानी को निकालते थे और उसको पीने के लिए यूज करते थे, ठीक है। तो आपको क्या यहाँ पर समझ में आया और क्या आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद करना है? पहला तो ये ऑस्ट्रेलिया में कौन सा ऐसा ट्री है जिसे जिसकी जो जड़ें हैं वो इतनी लंबी हैं जितने आप तीस पेड़ एक साथ एंड टू एंड लगा दोगे, तो वो है desert oak. And desert oak का जो ट्रंक है उसमें पानी स्टोर होता है और यहाँ से आप पानी निकाल सकते हो, बस आपको थिन पाइप अंडर डाल अंदर डालनी है ट्रंक के एंड आप उस पानी को पी सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर ना एक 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 क्वेश्चन है जो बार बार CTET के एग्जाम में आया है, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? पांच जून को, ठीक है। तो आपने बच्चों को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के बारे में बताना है, बच्चों को कहो कि वो प्लांट्स का ध्यान रखे, प्लांट उगाएं, ठीक है। लेकिन ये जो क्वेश्चन है ना, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, पांच जून को, बहुत बार क्वेश्चन ये पूछा गया है, ध्यान रखना। आज के लिए बस इतना ही, कल हम नए चैप्टर्स पर बात करेंगे। Till then bye bye, thank you so much for watching this video. आप मेरे साथ टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं। Thank you so much.